Learning market with Manish में आज हम Nifty और bank Nifty का मंडे का डिस्कशन करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स जिनके कारण इंडेक्स में बड़े मूवमेंट होते हैं उनका डिस्कशन भी कर लेंगे। मंडे दो एक्सपायरी रहेंगी mid cap and bank x की, उनकी डिस्कशन भी कर लेंगे। आज जो इतना ब्रूटल ब्लड बाथ हुआ उसका डिस्कशन भी कर लेंगे एंड ये समझ लेंगे कि कैसा रख सकते हैं मार्केट के लिए अपना आउटलुक। अब देखिए, ट्रोलर्स तो यही कहेंगे सर आपका अठारह हज़ार आ गया क्या? तो ट्रोलर्स तो ट्रोल करते रहे, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। मैं अभी भी इसी बात पर आ हुआ हूँ कि अगर Nifty का प्रॉपर वैल्यूएशन देखना है तो अठारह हज़ार ही दिखेगा। अब प्रॉपर वैल्यूएशन वो पहुँचेगा या नहीं पहुँचेगा ये किसी को नहीं पता, कब पहुँचेगा ये भी किसी को नहीं पता, जब आना होगा तब आ जाएगा। बट जब से मैं ये बोल रहा हूँ कि अठारह हज़ार फेयर वैल्यूएशन है तब से दो हज़ार पॉइंट Nifty करेक्ट हुआ है। बट अगर आप उस हिसाब से देखेंगे तो अभी भी तो मार्केट चौबीस हज़ार पे ही है, तो क्या फ़र्क पड़ता है? मार्केट तो चौबीस हज़ार पे है ना। फ़र्क ये पड़ता है इन्वेस्टर्स के स्टॉक्स स्मॉल कैप और माइक्रो कैप तो छोड़ ही दीजिए, <clears throat> mid cap वगैरह भी चालीस चालीस तीस तीस परसेंट टूट गए। आज एक कल दो चीज़ें हुई हैं, दोनों मैं समझाऊंगा जरूर आपको, डिटेल में समझाना जरूरी है, क्योंकि दो कॉर्पोरेट हाउसेज इंडिया के, उन्होंने दो डेटा ऐसे पब्लिश करे जिससे पूरा इंडिया का जितना भी आपको मतलब शोबाजी करी जा रही है वो सबका पोल वहां पे खुल गया। तो वो दो डेटा पॉइंट्स डिस्कस कर लेंगे, उससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ज्ञान देने वाले तो ज्ञान देते ही रहेंगे, उसका तो कुछ होना नहीं है। और मोदी जी चिल्लाते ही रहेंगे कि अपना फिफ्टी परसेंट पैसा आप इन्वेस्ट कर दो StockMarkets में। जब से उन्होंने बोला है फिफ्टी परसेंट पैसा इन्वेस्ट करो, उतना ही सात आठ दिन में ही गिर गया हमारा और <laughs> हज़ार पॉइंट Nifty. तो पता चलता है कि वो इन्वेस्ट करने बोले थे कि विड्रॉ करने बोले थे ये पता नहीं। मतलब हो सकता है कि वो पब्लिक को इन्वेस्ट करने बोले हों, अपने अपने पार्टी वालों को बोला होगा उन्होंने, अपने भक्तों को बोला होगा ना तुम विड्रॉ कर लो, तो यही हुआ और तो कुछ लग नहीं रहा है रीजन। एनीवेज, जो दो इंसिडेंट हुए मैं जरूर दोनों समझाने की कोशिश करूंगा। उसके लिए पहले लेके चलता हूं आपको ग्रुप पे कि कल मैंने ग्रुप पे ये चीज़ शेयर भी करी थी, और दूसरा चीज़ इंडसइंड वाला मैं समझाने की कोशिश करूंगा आपको, ठीक है। क्या डिस्कशन था ये सब तो देखेंगे। इनफैक्ट सुबह ही मैंने लिख दिया था कि फिफ्टी वन टूटे तो वन के पॉइंट्स वाला हिसाब, तो मैंने सुबह सुबह लिख दिया था कि हज़ार पॉइंट bank Nifty का आ सकता है। कभी कभी क्या होता है ना, भगवान और मार्केट दोनों आपके सपोर्ट में होते हैं। वो कहते हैं कि भाई तूने अपना लाइफ हार्ट सोल मार्केट को दे दिया है, एक काम कर तू इंजॉय कर ले, ले ले अपनी, तू रैली ले ले भाई, तू खुश है उसी में। तो वही चीज़ आज मेरे संग हुआ, बाई गॉड्स ग्रेस बहुत अच्छा मोमेंटम मिला एंड काफ़ी अच्छा फ़ायदा हुआ। एंड अभी तो मैं सोच रहा हूँ कि कुछ दिन ब्रेक भी ले लूँ, तो ये देखते हैं क्या करना है क्या नहीं। लेकिन उसके पहले मैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा था ना वो बताता हूँ। अच्छा हाँ, मैंने टुवर्ड्स the end में एक पोल भी डाला था कि क्या करना है, इसका ग्रुप में डिस्काउंट देना है क्या। तो मैंने खुद तो रिन्यूअल के लिए सिलेक्ट किया कि हाँ चलो कुछ लोग को रिन्यूअल के लिए डिस्काउंट दे दे, बट मैक्सिमम लोगों ने नहीं लिखा और 57 लोग परसेंट लोग तो पुराने मेंबर्स हैं तो उन्होंने वोट नहीं करना ही डिसाइड किया। तो ठीक है, मैं समझ गया कि रिन्यूअल कोड देने का कोई मतलब नहीं है भाई, जिसको पे करना है, जिसको ज्वाइन करना है वो हायर कॉस्ट ही पे करके ज्वाइन करे। लेकिन फिर भी एनुअल फीस पे जो डिस्काउंट चल रहा था SCAM2024 वाला, चूंकि स्कैम चल ही रहा है तो वो डिस्काउंट कंटिन्यू रहेगा। तो SCAM2024 वाला जो Discount Code है वो अप्लाइड है, वो देख लीजिएगा। तो एनुअल प्लान पे वो डिस्काउंट चलता रहेगा, चलता रहेगा इन द सेंस कि बस अब एक दो दिन ही और चलना है, क्योंकि फॉल भी हो सकता है, रुकेगा एक बार के लिए, क्योंकि बहुत तेजी से गिरा है ना, तो एक बार यहाँ से बाउंस बनता है। अब ये बाउंस एग्जैक्टली चौबीस हज़ार से आएगा, सौ दो सौ पॉइंट ऊपर नीचे से आएगा, ये पता नहीं, लेकिन बाउंस यहाँ पे बनता है एक बार। तो देखते हैं कि कब क्या होता है, बट पहले ये देख लेते हैं कि कल हमने क्या डिस्कशन, मतलब कल मैंने ये शेयर किया था, आईटीसी ने अपने एनुअल रिपोर्ट में ये डेटा डाला एंड इंडसइंड ने भी कुछ इंपॉर्टेंट अपने रिपोर्ट में डाला, तो वो दोनों इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो आईटीसी का क्वार्टरली रिजल्ट में कल उन्होंने ये डाला कि फूड इन्फ्लेशन का इशू है। अब फूड इन्फ्लेशन ऑफिशियल नंबर भी नाइन परसेंट है, कम नहीं होता है ये। फिर उन्होंने लिखा कि passenger vehicle and two vehicle retail sales are declining and दोनों नेगेटिव टेरिटरी में जा चुके हैं इस पर्टिकुलर, अगर देखें करंटली तो लास्ट दो तीन महीने में ये नेगेटिव में जा चुके हैं, यानी कि सेल्स ग्रोथ वहां पे नहीं है। तो पैसेंजर व्हीकल और टू व्हीलर्स कौन खरीदता है? इंडिया का रिटेल कंज्यूमर खरीदता है, वहां डिक्लाइन है, आपका कंजम्पशन में कॉस्ट बढ़े हुए हैं। और ये सब डेटा ना ऑफिशियल डेटा है जो इन्होंने मेहनत करके कंपाइल किया। कोई और को ये चीज़ न्यूज़ चैनल वालों को, टीवी चैनल वालों को दिखानी चाहिए ना। मैं लास्ट एक महीने से ये चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, रट रहा हूँ, लेकिन लोग मेरे को ही ट्रोल करते हैं। कर लो भाई ट्रोल, मैं क्या करूँगा। अब 2000 पॉइंट का जो फॉल हुआ है उसमें मुझे जो मिल गया वो आपको शायद 8000 पॉइंट के गेन में नहीं मिला होगा, तो यही डिफरेंस हो जाता है बस। ठीक, एनीवेज उस सब में नहीं आते हैं क्योंकि हर इंसान का अपना जितना विजन होता है उतना ही सोचता है। फिर जीएसटी कलेक्शन में क्या था, एफ वाई ट्वेंटी फोर में तो अच्छा खासा ग्रोथ चल रहा था, स्पेशली सितंबर वगैरह तक में टेन टेन परसेंट ग्रोथ होता था। अब देखिए ग्रोथ डिक्लाइन कर रहा है जीएसटी कलेक्शन में, जबकि अगर हम इन्फ्लेशन को पाँच परसेंट मान लें तो यानी कि जीएसटी कलेक्शन है पाँच परसेंट तो इन्फ्लेशन का ही फैक्टर है। तो टेक्निकली ओवरऑल जो इंडिया का वॉल्यूम ग्रोथ है या जीडीपी ग्रोथ जिसको हम कह रहे हैं वो वो नंबर रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है जो नंबर्स दिखाए जा रहे हैं, क्योंकि जीएसटी कलेक्शन आपका डिक्लाइन कर रहा है। मतलब डिक्लाइन नहीं कर रहा है, जीएसटी कलेक्शन अच्छा खासा ही है, बट उसमें जो ग्रोथ होता है ना वो डिक्लाइन कर रहा है। यानी कि क्या है कि बेस इफेक्ट अच्छा खासा आ गया है और जो इफेक्ट बचा है वो मोस्टली नया कंजम्पशन नहीं है, वो इन्फ्लेशन का फैक्टर है, वो हो गया। एंड पेट्रोल डीजल वगैरह का जो कंजम्पशन डी ग्रोथ है वो भी नोटिस हुआ है यहाँ पे। ये सारे इंडिकेटर्स इकोनॉमिक स्लो डाउन के इंडिकेटर्स हैं।
ठीक है, चलिए ये तो मैंने शेयर किया एंड ऑल दैट। एक और इंपॉर्टेंट चीज कल हुआ है इंडसइंड के रिजल्ट में, और आज वो बीस परसेंट गिरा हुआ है, बट उसके बीस परसेंट गिरने को आप हजार पॉइंट bank Nifty के फॉल से मत रिलेट करिएगा, क्योंकि उसका वेटेज सिर्फ पांच परसेंट है। यस, तीन चार सौ पॉइंट उसका कंट्रीब्यूशन होगा, बट हजार पॉइंट जो bank Nifty गिरा उसमें एक बहुत बड़ा कंसर्न रेज क्या हुआ है मैं बताता हूँ। किसी भी बैंक ने इंडसइंड की तरह प्रॉपर डेटा डिस्क्लोज नहीं किया, और इंडसइंड ने proper segment wise data disclose किया है। उन्होंने बताया कि माइक्रो फाइनेंस डिवीजन में उनका एनपीए ऑलमोस्ट सेवन परसेंट के आसपास है, एंड टू व्हीलर सेगमेंट में ग्यारह से बारह परसेंट के आसपास एनपीए है। एंड ये दोनों एनपीएस ऐसे होते हैं जिसमें रिकवरी जीरो हो जाती है। फिर अगर एक बार एनपीए हो गया तो ये रिकवर नहीं होगा। जैसे जो लोग फाइनेंस पे बाइक लेते होंगे, अगर बाइक उठा के लेके चले गए वो लोग, तो बाइक रखी ही रह जाती है, कंपनी बेचती नहीं है क्योंकि उसका काम बेचना नहीं है, क्योंकि वो बुक्स में रिकॉर्ड कैसे करेगा, कंपनी अपने पास रखता है, राइट, कि कभी आ गया ये एनपीए छुड़वाने तो, और एक डेढ़ साल रख दिया तो उसके बाद वो बाइक का कंडीशन खराब। और जो नहीं देने वाला है वो तो बोलता है भाई मेरा एसेट तो तुम लेके चली गई, मैं क्या करूं अब, मैं दूंगा नहीं, तो वो टेक्निकली वैल्यू जीरो हो जाती है। अब ये दो सेगमेंट जो रिटेल ग्रोथ का सबसे बड़े सेगमेंट्स हैं, दोनों में एनपीए इतना हाई, क्रेडिट कार्ड के एनपीएस भी चार से पांच परसेंट के आसपास थे। ये इनडायरेक्ट सिग्नल ये है। और हर अच्छा एक्सिस बैंक को छोड़ दीजिए तो हर बैंक के एनपीए बढ़ के ही आए थे, भले एच डी एफ सी ऊपर चल रहा है, उसको मार्केट को बचाना है, उसका रोल है वो चीज का, वो अपना काम अच्छे से कर रहा है, लेकिन एट द एंड आपको भी तो समझना पड़ेगा ना कि ओवरऑल प्रेशर है, मिडिल क्लास रो रहा है, उसके खाने का ठीक नहीं है, वो बेचारा बैंक का ईएमआई कहां से देगा। माइक्रो फाइनेंस वाले जो लोन्स हैं वो बेचारे क्रॉप फार्मिंग में लगाए होंगे पैसा, तो अभी बारिश में पूरा फसल बर्बाद हो गया होगा, और उसके बाद कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, तो उनका बर्बाद। तो ये सेगमेंट से पैसा रिकवर नहीं होता है, तो आपको वहां समझना पड़ेगा प्रॉब्लम कहाँ पे है। एंड बहुत बुरा कंडीशन, ये मैं लास्ट एक डेढ़ महीने से समझा रहा हूँ कि बहुत खराब सिचुएशन चल रहा है। अब होगा क्या, Nifty दो तीन सौ पॉइंट बाउंस कर जाएगा, लोग लगेंगे अरे देखो तुम्हारा क्या हुआ, मार्केट तो बाउंस कर गया। अरे मेरे भाई, दो परसेंट तीन परसेंट पांच परसेंट ऊपर नीचे से दुनिया थोड़ी बदल जाने वाली है। स्टॉक्स का हाल जाके देखो, कुछ कुछ स्टॉक्स पचास पचास साठ साठ परसेंट टूट चुके हैं। सबके जो डार्लिंग स्टॉक्स थे ना लास्ट ईयर वाले, जो मोदी जी आएंगे मोदी जी आएंगे के नाम से चिपकाया गया था आपको, लास्ट तीन महीने में सारे पीएसयू बैंक्स, सारे आपके ये वाले क्या नाम है इसका, डिफेंस स्टॉक्स, सबका हाल चेक कर लीजिए जाके।
Nifty 500 में से 200 स्टॉक्स ऐसे हैं जो मोर देन 25-30% करेक्ट हो चुके हैं, और एक एक दिन में 20-20% गिरने वाला इंडसइंड तो अलग कहानी है। वो तो आईटीसी का रिजल्ट कल अच्छा आया था, उन्होंने कंसर्न रेज किया है, लेकिन उनका रिजल्ट अच्छा है। क्यों? सिगरेट का है ना भाई, जितना टेंशन होगा उतना ज्यादा सिगरेट पिएगा इंसान, तो उनका तो कंजम्पशन में दिक्कत नहीं है, बट उन्होंने इकोनॉमी का बहुत बड़ा पोल खोल के रख दिया। और ये मैं सबसे समझाने की कोशिश करते रह गया, करते रह गया, करते रह गया, कहीं कोई समझने नहीं। अब होगा यही, यहाँ से मार्केट चार पाँच सौ पॉइंट बाउंस करेगा, क्योंकि टेक्निकल बाउंस जरूरी है। बस वहीं पे बुल चालू हो जाएंगे, देखा मार्केट तो ऊपर जाने के लिए बना हुआ है। अरे मेरे भाई, लोगों के एमटीएफ के पोजीशन जाके पता करो। मेरे पास तो कॉल्स आते हैं लोगों के, मेरे पास तो लोगों के मेल्स आते हैं, मैं चेक करता हूँ ना भाई क्या हाल होके रखा है, बहुत बुरा हाल होके रखा है। मेरे को कल छह सात लोगों ने बताया, किसी का कोई स्टॉक में एमटीएफ पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो गया, कोई का कोई आ, कोई पूछ रहा है कि सर लीगल एक्शन लूं क्या ब्रोकर पर। अरे भाई तुमने तो एमटीएफ में लॉन्ग किया, अगर स्टॉक वो बीस परसेंट गिर गया तो ब्रोकर थोड़ी होल्ड करके बैठेगा, उसका तो जो कैपिटल है सिक्सटी परसेंट वाइप आउट हो गया। तो बहुत चीजें चेंज हो चुकी हैं। एंड अब जो मार्केट हर बाउंस में ना क्या होगा, एमटीएफ वाले एग्जिट करेंगे। सब लोग बोलते हैं डेरिवेटिव खराब है, डेरिवेटिव खराब है। डेरिवेटिव में तो आप पैसा दे चुके हो, उसी में से पैसा जाना है। एमटीएफ में तो आपने पैसा दिया ही नहीं है, आप तो लोन पे खेल रहे हो। एंड उसके बाद जब वो पोजीशन पच्चीस परसेंट तीस परसेंट टूटेगा, बस आपका ब्रोकर स्क्वायर ऑफ कर देगा, खत्म कहानी। उसके बाद कर लो उसके बाद trading. Three X four X leverage में लोग बैठे हैं, साठ साठ परसेंट कैपिटल उड़ा के। लोग बोलते हैं कैश सेगमेंट में लॉस नहीं होता, कैश सेगमेंट वालों का हाल पूछो, अभी नहीं समझ में आएगा आप लोगों को, क्योंकि आपका दिमाग और सोच बहुत छोटा है। लोगों के एक्चुअली हालत खराब हो गई है। हम लोग प्रॉपडेक्स पे देख रहे हैं ना कि क्या हाल हो गया लोगों का। जितने लोग एमटीएफ में लॉन्ग बैठे थे सबके सब रो रहे हैं। क्यों? एफएनओ वाले तो रो ही रहे हैं, क्योंकि उनका भी तो कोई बहुत अच्छा दिन नहीं चल रहा है, लेकिन कैश सेगमेंट वाले भी रो चुके हैं। मैं एक जन को जानता हूं, उसके पास बावन सौ रुपए का हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स है, चार हजार पे आ चुका है, और वो हर सौ सौ रुपए पे एवरेज करते आया। अब उसके एवरेज करने का भी पैसा नहीं बचा है। आज चार हजार भी तोड़ दिया शायद उसने, अब वो एवरेज कहाँ करेगा और रिकवरी में कहाँ होगा? और रिकवरी में अब जैसे ही कॉस्ट टू कॉस्ट आएगा, पहला एग्जिट उसी का होगा। क्यों? फंस गया, अब वो पैसे चले जाएंगे एफडी में। बहुत अच्छा लग रहा था ना कि सब कुछ अच्छा चल रहा है, अच्छा चल रहा है, अच्छा चल रहा है। काफी मेरे नोन लोग हैं जो जिन लोगों ने आज Nifty बीस एंड बैंक बीस परचेज किया है, क्योंकि चौबीस हजार के पास और पचास हजार के पास इंडेक्स पहुंचा, ये सोच के काफी लोगों ने Nifty बीस बैंक बीस खरीदा है। बट वो सब लोगों की ना कैपेसिटी ऐसी है कि चौबीस हजार पे उन्होंने थोड़ा सा लिया है, तो कल तेईस हजार भी होगा तो थोड़ा सा ले पाएंगे, बाईस हजार भी होगा तो थोड़ा बहुत ले पाएंगे, इक्कीस हजार भी होगा तो थोड़ा बहुत ले पाएंगे। उन लोगों के लिए अलग बात है कि वो थोड़ा बहुत आज खरीद रहे हैं, Nifty बीस बैंक बीस वो लोग खरीद रहे हैं। और ये जो लास्ट में थोड़ा बहुत जो बाउंस आता है ना, ये उन्हीं लोगों के बाइंग के कारण आता है।
मेरे एक नोन है, उन्होंने चार करोड़ के आज Nifty बीस खरीदे। मैंने बोला कि मैं अठारह हज़ार बोलता हूँ, आप बोला अठारह हज़ार जाएगा तो चालीस करोड़ का खरीद लेंगे। <laughs> अलग अलग लोगों की अलग अलग कैपेसिटी है, ठीक है। तो लेकिन जो नॉर्मल इन्वेस्टर होता है वो छब्बीस हज़ार रुपये क्यों खरीदेगा भाई? उसको छब्बीस हज़ार में तो बेचना है। एंड मैं सच बताता हूँ आपको, इंडियन मार्केट को चक्रव्यूह बना दिया इन लोगों ने। सब खाली घुसना बताते हैं, निकलना कोई नहीं बताता है। एक चीज ध्यान रखिएगा, मार्केट में एंटर तब करना है जब मार्केट का सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है। बट मार्केट में एंटर तब करेंगे हम जब सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है। मार्केट में एग्जिट तब करेंगे जब सब कुछ अच्छा लग रहा है, सब चिल्ला रहे हैं बस बस बहुत अच्छा है, दुनिया का सबसे अच्छा चीज चल रहा है एंड ऑल that, जब सब लोग कह रहे होंगे तब मार्केट में हमको वो एग्जिट करना है। जब सब कुछ अच्छा दिख रहा होगा ना तब मार्केट से एग्जिट करना होता है, और जब सब खराब चल रहा होगा, कोई खरीदने को रेडी होगा, तब एंटर करना पड़ता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये चीज, और आगे के लिए भी सीख के रखिए कि मार्केट में एंट्री तब करनी है when there is blood on street. पैसा लोगों ने बियर मार्केट में ही बनाया है, ट्रेड करके भी और इन्वेस्ट करके भी। गिरे हुए मार्केट पे जब रीजनेबल वैल्यूएशन में दो चार स्टॉक्स मैं उठाऊंगा, वो चालीस पचास परसेंट बढ़ेंगे एक डेढ़ साल में, मैं बेच के निकल जाऊंगा, इन्वेस्टिंग में अच्छा खासा पैसा बन गया। बट अगर मैं टॉप पे ही इन्वेस्ट कर दूं और दस परसेंट ही ऊपर बेच के निकल जाऊं तो क्या बना? तो बियर मार्केट इन्वेस्टर्स के लिए भी अच्छा है और ट्रेडर्स के लिए तो अच्छा है, नो डाउट इसमें, ठीक है। पहले ये देख लेते हैं कि आज का हमारा डिस्कशन क्या था। उसके पहले एक ब्रोकर का बता देता हूँ, एक मिनट सुन लीजिए, उसके बाद डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। 2024 ना इतना इवेंटफुल ईयर रहा है हमारे यहाँ, डोमेस्टिक इलेक्शंस, फिर अभी यूएस में इलेक्शंस आएंगे, इन्फ्लेशन फैक्टर, ये फैक्टर, वो फैक्टर, इतना कुछ चल रहा है, राइट। उसमें भी क्या है कि Nifty के फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में कभी कोई रूल्स, कभी कुछ, कभी कुछ, कुछ ना कुछ चलता ही रह रहा है, हमेशा एक दिक्कत रह रहा है। ऊपर से अभी क्या हुआ है, इंडेक्स थोड़ा बहुत करेक्ट हुआ है, स्टॉक्स बहुत ज़्यादा करेक्ट हो गए हैं। तो सब लोगों को ये रहता है कि कौन सा स्टॉक लें, क्या करें, क्या नहीं देखें, कहाँ से देखें, क्या देखें, क्यों देखें, राइट। तो मैं एक प्लेटफॉर्म आपको सजेस्ट करूंगा Lemonn, जिसमें क्या है ना कि ये काफ़ी एक यूज़र फ्रेंडली प्लेटफॉर्म है एंड ये ना आपको काफ़ी सारी चीज़ों में हेल्प करता है। प्लस क्या है कि यहाँ पे पहले महीने आपको ब्रोकरेज फ्री मिलेगा, तो आप ट्राई कर सकते हो अच्छे से, राइट। कोई चार्जेस वगैरह झंझट नहीं रहेगा, गवर्नमेंट चार्जेस जो है वही लगेंगे सिर्फ आपके, राइट। और उससे क्या है कि पहले साल का एनुअल मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं लगेगा, तो आप ट्राई करने का ट्राई भी करके देख सकते हो। यहाँ पे क्या मार्केट इनसाइट, चार्ट सब कुछ मिल जाता है आपको। प्लस क्या है कि आपको इन्वेस्ट इन सेक्टर्स का एक ऑप्शन मिलता है, तो जो सेक्टर आपको लग रहा है अट्रैक्टिव है उसमें आपको सेक्टर्स के बाकी सारे स्टॉक्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। फिर आप आईपीओ, म्यूचुअल फंड सब कुछ कर सकते हो। प्लस यहाँ पे ना टॉप एनालिस्ट रेटिंग बोल के एक फीचर है। टॉप एनालिस्ट रेटिंग वाले जो फीचर है ना, उसमें क्या होता है कि एनालिस्ट जो रिकमेंडेशंस देते हैं वो वहाँ पे बाई सेल होल्ड का फीचर वहाँ पे रहता है। उससे क्या है, आप उसका फायदा उठा सकते हो। तो मैं क्या कहूँगा आपको कि लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं Lemonn का छोड़ देता हूँ, एक बार ये ऐप को एक्सप्लोर करिए, काफ़ी स्टॉक्स करेक्ट हुए हैं, देखिए कोई एनालिस्ट उन पर बात कर रहा है क्या, क्या पता मान लीजिए एफ एन ओ नहीं भी करना हो, स्विंग trading में कोई अच्छा स्टॉक आपके हाथ लग जाए तो। सेवन का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, चेक जरूर कर लीजिएगा। आपने सुन लिया होगा। अब आते हैं अपने डिस्कशन पे। तो पहले देख लेते हैं कि आज हमारा डिस्कशन क्या क्या था, फिर हमने कैसे प्ले किया वो भी देखेंगे एक बार। Nifty sustain below twenty four three seventy की trailing stop loss twenty four two fifty, two fifty टूटेगा तो देखेंगे, टू फिफ्टी टूटा तो वो तो वन एट्टी तक, ट्वेंटी फोर थाउजेंड एटी तक भी गया है, तो बात अलग ही है। अपसाइड मूव इज पॉसिबल हो, ये तो छोड़ ही दीजिए, ऊपर तो हुआ ही नहीं। फिफ्टी वन फोर एट्टी के, फोर फिफ्टी के नीचे, अच्छा मैंने आज ना बड़े बड़े नंबर्स लिखे थे। Bank Nifty sustain below fifty one four fifty की trailing stop loss till fifty one thousand, fifty one thousand टूटा तो एक वन थाउजेंड पॉइंट्स क्लियर लिखा हुआ था, ठीक है। Upside move is possible above fifty one six hundred, keep trailing stop loss till fifty two thousand. तो अपसाइड तो कुछ हुआ ही नहीं, तो क्या ही करना है। मिड कैप में भी यही हुआ, फाइव फिफ्टी तोड़ा, ये थ्री हंड्रेड तक ऑलमोस्ट गया। सेंसेक्स का भी सेम चीज था, टूटते गया ये टूटते गया, ऑलमोस्ट सेवेंटी नाइन वन हंड्रेड तक गया था। स्टॉक्स वगैरह के लेवल थे, ठीक है। मैंने नाइन एट पे डाला, बेचारा इंडस इंड बैंक, इसको नेक्स्ट एच डी एफ सी बनना था, शायद बन भी गया। फिर मैंने नाइन सिक्सटीन पे अपडेट किया, किसी इंडियन बैंक में लोअर सर्किट लगे हुए आफ्टर कोविड फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ, since it is an F N O stocks और लेवल खुलेंगे, और लेवल खुलते गए खुलते गए बीस परसेंट तक के लेवल्स खुल गए। अब मैंने कल की वीडियो में डिस्कस भी किया था कि Nifty का स्पॉट आपको अब दिखाया जाएगा, फ्यूचर्स डाउन हो जाएगा, एंड उससे क्या होगा कि आपके मार्केट अप होने पे भी कॉल के प्रीमियम नहीं बढ़ेंगे। एंड उसके बाद जो टूटते गया टूटते गया टूटते गया वो तो दिक्कत ही है, गिरते गया गिरते गया गिरते गया गिरते गया। फिर मैंने डाला कि अब फिफ्टी वन थाउजेंड टूटेगा तो फिर मजा आएगा। फिर मैंने ये लिखा है कि फ्रेश शॉर्ट्स अब फिफ्टी वन थाउजेंड के नीचे ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड के नीचे ही बनेंगे, ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड के नीचे टूटा तो क्या ही बना, कुछ अलग ही है, राइट। उसके बाद फिर चलते रहा चलते रहा, फिर मैं मस्ती मजाक कर रहा था, ठीक है। और वही बस आइस के सामने एक बार थाउजेंड पॉइंट दिख जाए, और सब लोग बाई द डिप बोलते हैं ना, तो ये मैं यूएस में खाता था, इसको एवोकाडो डिप बोलते हैं, तो एवोकाडो डिप मैं यूएस में खाता था। <laughs> मैं वही बोला कि अभी यही डिप मैं बाई करने को सजेस्ट करूँगा, ठीक है। और उसके बाद सब अपना चल रहा था, book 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 सब हो ही रहा था, अब सुकून का नींद आएगा, सब हो गया, टाइम खत्म। उसके बाद फिर मैंने ये लेवल अपडेट कर दिया लास्ट में बारह बजे के आसपास, seventy nine five hundred, twenty four one eighty, fifty thousand, ये लेवल के ऊपर शॉर्ट साइड रहने का बेवकूफ़ी होगा। तो उसके बाद जो बैठा हुआ है बैठा हुआ है, बट ये लेवल के ऊपर मार्केट एंड तक भी नहीं गया। फिर मैंने ट्वेल्व थर्टी सिक्स पे अपडेट किया, बुल्स को एक छोटा सा मूव ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर मिलेगा। एंड एक्चुअली मैं जब ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर Nifty निकाला, पहले देखिए नहीं निकाल रहा था, फिर जब निकाला तो वन ट्वेंटी के ऊपर सीधा ये ऑलमोस्ट टू ट्वेंटी तक गया है। Nifty बैंक में उसी तरह से किया, जब ये निकाला तो फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ये एट हंड्रेड तक शूट करा, एवरेज अच्छा खासा ही था। एंड सेंसेक्स का भी सेम चीज़ था, जैसे ही ये निकाला 240 का लेवल, ये ऑलमोस्ट 600 तक शूट करा। ऑल्दो एवरेज क्लोजिंग 400 के पास ही आई है। और मैंने ये अपडेट भी कर दिया था कि 79 400 के पास एवरेज क्लोजिंग आएगी, जबरदस्ती हीरो हीरो मत, क्योंकि लोग का दिमाग में क्या होता है, अरे मार्केट तो 600 पे चल रहा है, चलो हम 79 500 का कॉल खरीद लेना। मत किया करिए भाई, मत किया करिए। एवरेज क्लोजिंग कहाँ होगी ये समझना जरूरी है। तो मैंने ये भी अपडेट किया कि हीरो जीरो मत करिएगा। तो काफ़ी सारे अपडेट्स करे थे मैंने, डिपेंड करता है कि कैसे क्या करना है, कैसे क्या नहीं करना है। अब क्या है ना कि मंडे के लिए लेवल्स वगैरह जो डिस्कस करने हैं ना, तो एक बार वो देख लेते हैं, ठीक है। और जैसा मैंने बताया कि ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, SCAM2024 कोड रहेगा, अगर एनुअल प्लान कोई लेता है तो उसमें कुछ उसको डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी नहीं देखना है तो कोई दिक्कत नहीं। और हमारे नाम से हज़ारों फेक चैनल चलते हैं, प्लीज़ कोई फेक चैनल ज्वाइन मत करिएगा, क्योंकि फेक चैनल में बहुत बड़े बड़े स्कैम्स होते हैं, उनसे बच के रहिएगा। 24,150 नीचे में, 24,220 ऊपर में, जिस साइड मार्केट तोड़ेगा अच्छा मुंह दे सकता है। 24,220 के ऊपर निकलेगा अगर मार्केट तो 24,300, 24,400 की तरफ मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा। मेरा भी मानना है कि एक बार बाउंस आ सकता है, पॉसिबल है। 24,150 का लेवल टूटेगा ना तो 24,080 ये लेवल मार्केट जाएगा, और 24,080 भी मार्केट तोड़ दिया ना तो 24,000 डेफिनेटली टच करेगा, एंड 24,000 के नीचे की जो अनवाइंडिंग होगी वो 100-150 पॉइंट आपको दे के जाएगी। तो ध्यान क्या रखना है, 24,150 का लेवल अगर ये तोड़ता है तो 24,080 तक तो हम आ जाएंगे, 80 भी तोड़ दिया तो 24,000 आराम से है, एंड 24,000 टूटा तो लोगों के लॉन्ग अनवाइंडिंग के कारण आपको 100-150 पॉइंट एक्स्ट्रा अलग से मिल जाएगा। और वो देखते हैं कि कब क्या होता है, जब तक नहीं होता तब तक शांत बैठिए, ठीक है। अपसाइड में 24,220, इसके ऊपर निकाला 300, 400 की तरह मार्केट अप्रोच कर सकता है। एंड मार्केट ने आज किया क्या है डेली टाइम फ्रेम पे, ये एक बार देख लीजिए। डेली टाइम फ्रेम पे एक अच्छा खासा कैंडल बनाया है। टुवर्ड्स एंड ये जो पुल बैक किया वो ये दिखा रहा है कि 24,000 का सपोर्ट के आसपास से ये बाउंस करने की कोशिश कर रहा है, जहां से पहले भी एक बार बाउंस करा था। अब ये लेवल को भी अगर मार्केट तोड़ दिया तो यहाँ पे आपको ये जो मंदिर बनाए थे ना लोगों ने, ठीक है, हेड एंड शोल्डर, वो यहाँ पे बड़ा हेड एंड शोल्डर आपको बन जाएगा। फिर तो यहाँ पे बाउंस करेगा, फिर वहां से बड़ा हेड एंड शोल्डर फिर सीधा इसको और नीचे तक लेके जाएगा। बट छोड़िए वो सब नहीं बात करते हैं, जब वो होगा तो देखेंगे, उतना बता दिया तो लोग डर के खत्म हो जाएंगे। बट अभी पहले बाउंस देखते हैं कि आता है कि नहीं आता है। आ गया तो बहुत अच्छी बात है। तो क्या है, बुल्स को थोड़ा सा सांस लेने का मौका मिल जाएगा। काफ़ी एम टी एफ पोजीशन अटके हुए हैं लोगों के, मार्केट हो सकता है उसके कारण ही थोड़ा सा बाउंस करें। प्लस क्या है, लोगों के पागलपन तो अभी चालू होंगे ना, अभी आ रहा है सीजन, तो अभी वो लोग करेंगे S I P S I P S I P, तो अभी पैसा डालेंगे लोग, ठीक है। तो लोग एस आई पी का पैसा डालेंगे तो फिर वो देखिए क्या होता है उसके बाद।
ठीक है, ये तो हुआ। अब क्या करना है अपने को, ऑप्शन डेटा देख लीजिए। इसका ऑप्शन डेटा क्या बताएगा, जम के कॉल राइटिंग है, पुट राइटिंग तो स्वाहा हो चुकी है, ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड है, पुट राइटिंग है। अब ओवर द वीकेंड कैरी करके लोग गए हैं, डीके अच्छा खासा मिल सकता है, पॉसिबिलिटी है। थोड़ा ही फ्लैट मार्केट ओपन हो गया तो चालीस पचास पॉइंट डीके इनको बैठ के मिल जाएगा, ये बोल के राइटिंग है, नहीं तो कोई भी ऐसा राइटिंग नहीं है जिसके कारण हम कोई डायरेक्शन प्रेडिक्ट कर सके। Nifty बैंक नीचे से अच्छा पुल बैक दिया है, कल के लिए मार्क करके रखना है हमको फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लेवल, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के नीचे टिकेगा तो fifty thousand five hundred first level, three fifty second level आपको देखने को मिल सकता है। क्या क्या लेवल ध्यान रखते हैं, फिफ्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लेवल, इसके नीचे मार्केट टिकेगा तो fifty thousand five hundred, fifty thousand three fifty की तरफ मार्केट मूव करता हुआ दिख सकता है। अपसाइड मूव के लिए मेरे हिसाब से फिफ्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड का लेवल वेट करिएगा, इसके ऊपर निकलेगा तो fifty thousand one hundred, fifty thousand two, fifty one two, fifty one one hundred, fifty one two fifty की तरफ आपको मार्केट मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा खुश या दुखी हो जाने की जरूरत नहीं है, जैसा चल रहा है चलने दीजिए। ऑप्शन डेटा देखिए, ऑप्शन डेटा क्या कहता है कि कॉल राइटिंग तो बहुत अच्छी सी हुई है, पुट राइटिंग भी उसी तरह से है। फिफ्टी वन थाउजेंड के पुट राइटर्स कुछ निकले हैं, अगर जब तक fifty one, fifty thousand nine hundred के ऊपर नहीं निकलेगा पुट राइटर्स के एग्जिट के कारण प्रेशर बना रहेगा। मिड कैप Nifty, इसकी भी एक्सपायरी है, ठीक है। ये डब्लू बनाया हुआ है, ये डब्लू कब टिकेगा, ट्वेल्व थ्री फिफ्टी के ऊपर, ट्वेल्व थ्री फिफ्टी के ऊपर टिकेगा तो twelve four twenty, twelve five hundred तक मार्केट अप्रोच कर सकता है। बट ये चूंकि डब्लू है तो क्या ही करना है, डब्लू है तो बबलू बना के उसको संग गेम खेलिए और क्या करेगा। Twelve three hundred, twelve three hundred के नीचे टिकेगा तो twelve two hundred thirty, twelve three hundred के नीचे ट्वेल्व टू थर्टी तक मूव है। बट ये डबल बॉटम का फिर फेलियर होगा और वो फेलियर फिर आपको ये बहुत नीचे तक ट्राई करेगा, मैं नहीं बोलना चाहता कहाँ तक करेगा। ट्वेल्व थ्री हंड्रेड के नीचे टू थर्टी तक का प्लान करिए, उसके बाद स्टॉप लॉस ट्रेल कर लीजिएगा भाई, देखिएगा अच्छा खासा कुछ मिल जाएगा। क्या बोलूँ, मतलब हर जगह दुखी है, दुनिया में इतना दुख है, हमारा दुख कितना कम है, ठीक है। बैंक एक्स थोड़ा आज बेटर परफॉर्म कर रहा था। बैंक एक्स बेटर परफॉर्म करने का कारण ये है क्योंकि इसमें इंडसइंड बैंक है नहीं, इसलिए ये बेटर परफॉर्म कर रहा था। तो क्या वाहियात लॉजिक है, ठीक है। अपने को क्या ध्यान रखना है, फिफ्टी एट थाउजेंड इसके ऊपर है नीचे प्लान करिएगा, फिफ्टी एट थाउजेंड के ऊपर रहता है तो fifty eight two fifty, fifty eight four hundred की तरफ मार्केट अप्रोच कर सकता है। Fifty eight, fifty seven nine hundred के नीचे अगर मार्केट टूटता है ना तो आपको fifty seven seven hundred, fifty seven five hundred की तरफ मार्केट मूव करता हुआ दिखेगा, उसके लिए प्रिपेयर्ड रहिएगा। मेजर स्टॉक चार्ट देख लेते हैं। H D F C bank, अच्छा सारे बैंक्स मिल के बचा रहे थे आज, फिर भी सात सौ पॉइंट डाउन है हम। एच डी एफ सी भी कुछ खास गिरा नहीं है। सेवनटीन फोर्टी फाइव इसके ऊपर है नीचे उस बेसिस जज करिएगा। एक्सिस बैंक काफ़ी बुलिश था, इलेवन एट्टी इसके नीचे टिकेगा तो ही नेगेटिव बायस कुछ आएगा। आईसीआईसीआई बैंक ट्वेल्व फिफ्टी फाइव नीचे गिरा तो दिक्कत देगा।
S B I seven eighty के नीचे इसमें वीकनेस आ सकता है, ध्यान रखिएगा। इन्फी आज गिरा नहीं, इनफैक्ट टुवर्ड्स एंड ये पुल बैक भी करा, देखते हैं पता नहीं क्यों पुल बैक किया, मेरे को नहीं समझ में आया। एटीन सिक्सटी ये लेवल के ऊपर है या नीचे जज कर लीजिएगा। रिलायंस ने फाइनली ट्वेंटी सिक्स एट्टी के लेवल के नीचे क्लोजिंग दे दी है। ट्वेंटी सिक्स एट्टी के ऊपर जब तक नहीं जाता तब तक बुलिश व्यू इसमें नहीं लाना है। एच यू एल कल गिरा था, आज बाउंस करा है, धीरे धीरे स्टैगनेंट वे में आज थोड़ा सा ऊपर चला है ये। रियल बुलिश मूव ट्वेंटी फाइव फोर्टी के ऊपर आएगा या फिर नीचे में ट्वेंटी फाइव फिफ्टीन के नीचे टूट सकता है ये। सिल्वर अच्छा खासा चल रहा है, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड के ऊपर अच्छा खासा बुलिश मूव है, नाइन्टी फाइव फाइव हंड्रेड के नीचे दिक्कत दे सकता है। नेचुरल गैस टू हंड्रेड टेन तोड़ेगा तभी कोई नेगेटिव बायस है, नहीं तो नहीं है। गोल्ड एम सेवेंटी सेवन सिक्स हंड्रेड इसके ऊपर निकलेगा तो बुलिश हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। क्रूड ऑयल सिक्स थाउजेंड की तरफ अप्रोच कर रहा है, बुलिश बायस ही रखिए इसमें, फिफ्टी नाइन फिफ्टी के ऊपर जब तक है बुलिश बायस इंटैक्ट है, स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।